Hello and welcome to Techinfo Y T. तो इस वीडियो में हम प्रॉम्प्ट बेस्ड ग्रीटिंग एप्लीकेशन को क्रिएट करने वाले हैं H T M L, C S S और javascript की मदद से। सारा काम यहाँ पर javascript का है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। मैं एप्लीकेशन को रिलोड करता हूँ तो ये कुछ इस तरीके से रन टाइम पे हमको प्रॉम्प्ट मैसेज देगा। इसमें देखिए आपसे मैसेज में पूछेगा इंटर your name, और आप यहाँ पर अपना नेम जैसे इंटर करेंगे और ओके पर क्लिक करेंगे तो देखिए उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर जो भी टाइम जोन रहेगा उसके हिसाब से ग्रीटिंग मैसेज आपको शो करेगा। तो इसके लिए हमने तीन कंडीशन को ऐड करके रखा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं मॉर्निंग, आफ्टरनून और इवनिंग की। तो ये कंप्लीट एप्लीकेशन हम इस वीडियो में क्रिएट करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले एक न्यू फोल्डर यहाँ पर क्रिएट करेंगे, प्रोजेक्ट सिक्सटीन, और इसको कर लेंगे प्रॉम्प्ट ग्रीटिंग ऐप, और इसको विजुअल स्टूडियो कोड में ओपन करेंगे। सो ओपन विद कोड, और यहाँ पे हम क्या करेंगे, तीन मेन फाइल्स को क्रिएट करेंगे। फर्स्ट रहेगा index dot H T M L, उसके बाद में फिर हमारे पास है style dot C S S और एक javascript की file script dot J S. Index dot H T M L में हम क्या करेंगे, H T M L five का स्केलेटन क्रिएट करेंगे। So shift plus one exclamation mark, इस पर क्लिक करेंगे, ऑटोमेटिकली जो है यहाँ पर H T M L five का स्केलेटन क्रिएट हो जाएगा। यहाँ पे हमको क्या करना है, सिंपल हम क्या करेंगे, एक कंटेनर बना लेंगे। So dot container tab press करेंगे, एम्प्टी कंटेनर हमको बनाना है। टाइटल को मैं रिमूव कर लेता हूँ या फिर कमेंट आउट कर लेता हूँ, क्योंकि टाइटल भी फिर हमारे प्रॉम्प्ट बॉक्स में शो करेगा। हम क्या करेंगे, कोई भी इसके अंदर जो है इनपुट बॉक्स का यूज़ नहीं करेंगे, डायरेक्ट प्रॉम्प्ट का यूज़ करके जो है जैसे एप्लीकेशन लोड होंगी उसी टाइम पे इसको डिस्प्ले करा देंगे। सेव कर लेते हैं इसको। स्टाइल में हम क्या करेंगे, सिंपल जो है पहले स्टाइल की फाइल को भी इंपोर्ट कर देंगे। तो यहाँ पे link with C S S और उसके बाद में डॉट स्लैश हमारी फाइल का नाम style dot C S S, save कर लेते हैं इसको। नीचे मैं क्या करता हूँ, स्क्रिप्ट की फाइल को भी ऐड कर देता हूँ, script with source dot slash script dot J S. तो स्क्रिप्ट की फाइल भी इंपोर्ट हो गई। स्टाइल पर काम कर लेंगे। स्टाइल में हमको क्या करना है, सिंपल यूनिवर्सल सेलेक्टर का इस्तेमाल करेंगे। तो star margin zero, padding zero, box sizing को टारगेट कर लेंगे और इसको हम कर देंगे बॉर्डर बॉक्स। उसके बाद में जो भी कंटेनर है उसको हम क्या करेंगे, उसका जो भी कंटेंट है सेंटर कर देंगे। तो डिस्प्ले हम क्या करेंगे, फ्लेक्स कर लेंगे, align items center, justify content center और हाइट भी ऐड कर देंगे। So height of hundred viewport height. Save. Font family भी चेंज कर लेंगे, तो फॉन्ट फैमिली इसको कर लेते हैं Lucida Sans. Save. Background colour भी ऐड कर लेता हूँ मैं, इसको कर लेंगे एल एस ब्लू।
और फॉन्ट साइज भी चेंज कर लेता हूँ, इसको कर लेंगे I think seventy five pixel enough रहेगा। सेव। अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, डायरेक्ट javascript पर काम करेंगे और प्रॉम्प्ट बॉक्स का यूज़ करने वाले हैं। प्रॉम्प्ट आपको पता होगा, वहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, यूज़र से इनपुट ले सकते हैं और उसके बेस पे कोई ना कोई ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, एक नेम के नाम से ले लेंगे कॉन्स्ट नेम इक्वल टू, फिर हम क्या करेंगे, प्रॉम्प्ट का यूज़ करेंगे जो कि बाय डिफॉल्ट javascript में आता है, और इसमें हम लिख लेंगे इंटर your name, और उसके बाद में फिर नेम की प्रॉपर्टी को आगे ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे डबल कोट्स में नेम, और फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पर टाइम के हिसाब से फिर उसको ग्रीट कर देंगे। तो यहाँ पे मैं एक वेरिएबल बना देता हूँ const today today equal to new, फिर डेट है। तो इसका एक हमने यहाँ पर एक वेरिएबल बना दिया टुडे के नाम से, जिसमें हमारे पास डेट है। इसमें हम क्या करेंगे, आवर्स को जो है गेट करेंगे। So const H R S equal to today dot, इसके अंदर मल्टीपल फंक्शंस मिलते हैं, तो इसमें से हम गेट आवर्स फंक्शन का इस्तेमाल करेंगे और इसके बेस पे फिर प्रॉम्प्ट का इस्तेमाल करेंगे। और जो भी फॉन्ट है ना उसको हम यहाँ पर बोल्ड करने वाले हैं, उसके लिए डायरेक्ट डॉक्यूमेंट को टारगेट करेंगे, document dot write L N, और यहाँ पे हम क्या करेंगे, बोल्ड का इस्तेमाल कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं बी का यूज़ कर लेता हूँ, सिंपल ओपनिंग टैग में ही ऐड कर देता हूँ क्योंकि इसमें ज़्यादा कोड नहीं है, सिंपल एक लाइन है। अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो है ना इसको टारगेट करने वाले हैं। क्या करेंगे, हम चेक करेंगे टाइम को, if hot less than equal to twelve, तब क्या करो, यहाँ पे डॉक्यूमेंट डॉट राइट, और राइट में हम क्या करेंगे, यहाँ पर ग्रीट मैसेज ऐड कर देंगे गुड मॉर्निंग। उसके साथ में हम क्या करेंगे, कॉन्कैट कर देंगे नेम को, तो नेम हम यहाँ पर कॉन्कैट कर देंगे और एक्सक्लेमेशन मार्क भी मैं कॉन्कैट कर देता हूँ, सो एक्सक्लेमेशन मार्क। उसके बाद में else if second condition check कर लेंगे, else if hours less than equal to eighteen, क्योंकि यहाँ पर ट्वेंटी फोर का फॉर्मेट यूज होता है, तो यहाँ पर ये आफ्टरनून में चला जाएगा। उसके बाद में हम डॉक्यूमेंट को अगेन टारगेट करेंगे, डॉक्यूमेंट डॉट राइट, फिर उसके बाद में गुड आफ्टरनून, कॉन्कैट कर लेंगे साथ में नेम को, so name plus exclamation mark. Last में हमारे पास क्या बचता है, यहाँ पर एल्स की कंडीशन बचेंगे क्योंकि फिर इवनिंग रहेगा, तो हम उसके लिए भी इसको ग्रीट कर लेंगे। तो डॉक्यूमेंट डॉट राइट और यहाँ पे लिख लेंगे गुड इवनिंग, कॉन्कैट कर लेंगे नेम को और फिर एक्सक्लेमेशन मार्क। तो यहाँ पर हमारा फंक्शन भी क्रिएट हो चुका है। सेव कर लेते हैं इसको, काफ़ी छोटा सा प्रोजेक्ट है। अब इसको हम क्या करेंगे, रन कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसको रन कर लेता हूँ, ओपन फाइल लोकेशन कर लेते हैं इसको।
रिवील इन फाइल एक्सप्लोरर, और इंडेक्स को मैं यहाँ पर ओपन करता हूँ। तो देखिए जैसे ये फाइल ओपन होगी ना तो यहाँ पर आपका नेम पूछेगा, तो मैं नेम में यहाँ पर ऐड कर देता हूँ टेक इन्फो, और जैसे ओके पर क्लिक करूँगा, ओके यहाँ पर तो शो नहीं कर रहा है, I think कुछ सी एस एस में इशू होगा, एक बार देख लेते हैं। ये जो डिस्प्ले फ्लेक्स मार्जिन इसकी वजह से भी हो सकता है, मैं उसको रिमूव कर लेता हूँ फिलहाल के लिए। और यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये जो भी फ्लेक्स और अलाइन आइटम्स हाइट तक की प्रॉपर्टी है ना उसको यूनिवर्सल में ऐड कर देंगे। यहाँ से कट करके इसको ऊपर पेस्ट कर लेंगे, सेव। चलते वापस ब्राउज़र में रिफ्रेश कर लेंगे इसको, और नेम में वापस से मैं ऐड कर देता हूँ टेक इन्फो। ओके, तो देखिए बराबर से ये शो कर रहा है गुड मॉर्निंग, और फिर जो भी आप नेम ऐड करेंगे तो वो यहाँ पर शो करेगा। तो यहाँ पर कंटेनर पे अप्लाई नहीं हुआ ना, तो मैं क्या कर लेता हूँ उसको डायरेक्ट बॉडी पे अप्लाई कर देता हूँ। ठीक है, बॉडी टैग पे हम क्या करेंगे इसको अप्लाई कर लेंगे, बॉडी सेव। चलते वापस इसको रिफ्रेश कर लेंगे एक बार, और यहाँ पर नेम ऐड कर लेते हैं टेक्स्ट इन्फो, या फिर टेस्ट कर लेता हूँ इसको, टेस्ट। ओके पर क्लिक करेंगे तो देखिए अब बराबर से शो कर रहा है। तो परफेक्टली हमारी यहाँ पर प्रॉम्प्ट बेस्ड ग्रीटिंग की एप्लीकेशन क्रिएट हो गई। बेसिक है, स्केलेटन हमने यहाँ पर क्रिएट किया, सारा काम javascript का। यहाँ पे क्या हो रहा है, पहले शुरू हम क्या कर रहे हैं, टुडे वेरिएबल के अंदर जो है डेट को स्टोर कर रहे हैं, उसमें से हम क्या कर रहे हैं आवर्स को जो है गेट कर रहे हैं, क्योंकि डेट के अंदर हमको काफ़ी सारे फंक्शंस मिलते हैं, उनका हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। फिर हमने यहाँ पर बोल्ड के लिए जो है बी टैग का इस्तेमाल कर लिया, और फिर देखिए यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, कंडीशन चेक कर रहे हैं, if hours less than equal to twelve, यहाँ पे फिर उसके हिसाब से ग्रीटिंग दो। अगर एटीन से कम है तो फिर क्या करो, आफ्टरनून दो, और एटीन के अबव रहेगा तो बाय डिफॉल्ट ये गुड इवनिंग का मैसेज आपको शो करेगा। सो I hope यहाँ पर आपको समझ में आया होगा।